तो गाइस KVS के एग्ज़ाम की डेट अनाउंस हो चुकी है और आज की वीडियो में बताने जा रहा हूँ ज़बरदस्त स्ट्रैटेजी कैसे एग्ज़ाम क्रैक करना है KVS के ASO एग्ज़ाम। अगर आप टारगेट कर रहे हैं केवी के पीजीटी एग्ज़ाम्स को, अगर आप टारगेट कर रहे हैं पीआरटी एग्ज़ाम को, अगर आप टारगेट कर रहे हैं जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट को, या फिर आप टारगेट कर रहे हैं असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर को, ठीक है। ये सारे डेट, सारे एग्ज़ाम की डेट अनाउंस हो चुकी है आज 20 तारीख को और आपके पास ज़्यादा टाइम है नहीं, लेकिन बहुत जगह आपको सर्च करने पर भी आपको ASO का आपको syllabus नहीं मिल रहा है, ASO का आपको स्टडी मटेरियल नहीं मिल रहा है। इसके लिए आपको करना क्या है, ठीक है, मैं वो स्ट्रेटजी मैं बताऊंगा, तो वीडियो को देखते रहिए और लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, कमेंट नहीं किया तो कमेंट कर दीजिए, चाहे अपनी रिक्वायरमेंट बता दीजिए स्टडी मटेरियल के रिगार्डिंग, और, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो, ठीक है। तो आइए देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम डेट की बात कर लें तो हमारे एग्ज़ाम जो यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं, असिस्टेंट कमिश्नर के एग्ज़ाम से स्टार्ट हो रहे हैं सात फरवरी, सात फरवरी से स्टार्ट हो जा रहा है पहला एग्ज़ाम, उसका दूसरा सा आठ फरवरी को, फिर नौ फरवरी, ऐसे लगातार चलते जा रहे हैं। और टीजीटी का बारह तारीख से लेकर चौदह तारीख, यानी कि दो, दो से तीन दिन में ऐसा टीजीटी ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आती है बारी पीजीटी की। अगर आप पीजीटी को टारगेट कर रहे हैं तो सोलह से लेकर बीस फरवरी तक इसके एग्ज़ाम डेट है। ये जैसे डेट एग्ज़ाम ये ख़त्म होते हैं तो उसके बाद आ जाएगा फाइनेंस ऑफिसर। फाइनेंस ऑफिसर का एक दिन ही एग्ज़ाम हो जाएगा, उसके साथ साथ में हिंदी ट्रांसलेटर का भी हो जाएगा। और 21 फरवरी से लेकर 28 फरवरी पीआरटी, जो पीआरटी को टारगेट कर रहे हैं पीआरटी का भी हो जाएगा। और जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट का एक से लेकर पाँच मार्च तक ये एग्ज़ाम होगा, ठीक है। इसकी बात मैं शॉर्ट वीडियो में बता चुका हूँ और जो स्ट्रैटेजी बताने जा रहा हूँ वो बताने जा रहा हूँ मैं इसकी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की, ठीक है। अब देखो दोस्तों, इसमें इतने सारे पार्ट हैं, आपको कौन कौन सा पार्ट पहले कवर करना है वन बाई वन में स्ट्रेटेजी बता जाऊँगा और कौन से बुक से पढ़ना है, कहाँ से आपको सारी चीज़ें मिल सकती हैं। एक ही वीडियो में सारा कुछ पता चल जाएगा, स्ट्रेटेजी कैसे रहेगी, क्या रहेगी। तो वीडियो में देखते रहिए, बने रहिए। सबसे पहले आता है सेक्शन आपका इंग्लिश का। इंग्लिश के लिए आप क्या करेंगे, जनरल ग्रामर इंग्लिश है, सब कुछ है इसमें, ठीक है, आर्टिकल वगैरह सब कुछ है इसमें। लेकिन आपको शॉर्ट में कैसे पढ़ना है, शॉर्ट में कैसे पढ़ना है कि आपको पंद्रह नंबर लाने हैं, पंद्रह क्वेश्चन के पंद्रह मार्क्स, थर्टी मार्क्स, ठीक है, पंद्रह क्वेश्चन होंगे, थर्टी मार्क्स होंगे। एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा। तो आपको करना क्या है, या तो आप कोई यूट्यूब चैनल देख लीजिए, लेकिन ये एक यूट्यूब चैनल में सारा कुछ नहीं मिल पाएगा, तो इसके लिए आपको मैं रेफ़र करता हूँ बुक, ठीक है। इंग्लिश के लिए इस बुक को, अरिहंत की बुक है, इसको रेफ़र करता हूँ। इसके जो मेन मेन टॉपिक है, इसमें मेन मेन टॉपिक पढ़ लेना, ज़्यादा नहीं पढ़ना है, डीप में नहीं पढ़ना, लेकिन मेन मेन टॉपिक है। जैसे कि इसमें है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन और synonyms, antonyms, spelling, grammar, grammar के रूल्स बहुत अच्छे से दे रखे हैं इस बुक में। इस बुक को आप आराम से प्रेफर कर सकते हैं, ठीक है।
ये अरिहंत पब्लिकेशन की बुक है, ठीक। इस बुक इस बुक के थ्रू आप पढ़ सकते हैं। मैं भी इस बुक के थ्रू पढ़ रहा हूँ, आप भी पढ़ सकते हैं। फिर आता है हिंदी, जो सेकंड पार्ट है इसका हिंदी का। इसमें पठन कौशल, शब्द सामर्थ्य और व्याकरण एवं प्रयुक्ति, ठीक, इतनी सारी चीज़ें हैं। तो इसके लिए मैं एक बुक बताऊंगा जो आप रे, रेफ़र कर सकते हैं, वो ये है सामान्य हिंदी की बुक, ठीक है। इसमें सारा कुछ है। इस इस बुक में आप ज़्यादा नहीं पढ़ना है, मेन मेन जो टॉपिक दे रखी है पठन कौशल के और शब्द सामर्थ्य के, व्याकरण यानी ग्रामर के पार्ट सारे पढ़ने हैं, संज्ञा, सर्वनाम, ये सारा पढ़ना है, ठीक है। आपको अगर चाहिए पंद्रह नंबर चाहिए तो फिर इसको पढ़ना पड़ेगा, पंद्रह नंबर कम नहीं होते हैं। उसके बाद फिर आता अगला टॉपिक जीके का। जीके भी इसमें ज़्यादा हार्ड एंड कोर ऐसी नहीं आएगी कि बहुत डीप तक पूछा जाएगा, नॉर्मल पूछी जाएगी। दस क्वेश्चन, दस मार्क्स के दस क्वेश्चन होंगे। उसके लिए आपको मैं बुक बता देता हूँ जो ईजी आपको रहेगी सबसे बढ़िया, वही लूसेंट की जनरल नॉलेज की बुक। इसको आप अगर पढ़ लेते हैं तो आपका ये काफ़ी अच्छा कवर करेगी, बढ़िया बुक है ये, इसमें से काफ़ी कुछ इसी में आ जाएगा। दूसरी चीज़, ये तो जी के जनरल नॉलेज के लिए हो गया, लेकिन आपको करंट अफेयर भी पढ़ना है। करंट अफेयर आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं, डेली यूट्यूब से भी देख सकते हैं, या फिर न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, डेली डेली न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो उससे भी हो जाएगा, ठीक। तो मेन है फोकस जीके में, तो जीके में ल्यूसेंट पढ़ सकते हैं और करंट अफेयर अलग से पढ़ सकते हैं। फिर आती बात रीजनिंग की। रीजनिंग के तो आपको एक प्रैक्टिस बुक उठानी है, कोई भी रीजनिंग के क्वेश्चंस का डालने टॉपिक वाइज, ठीक है। इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। एनालॉजी और सिम्बो सिम्बॉलिक नंबर, एनालॉजी और ये फिगर से रिलेटेड, मतलब इजी टू मॉडरेट क्वेश्चन आने वाले हैं इसमें, ठीक है। वो कहीं से भी कर सकते हैं, दस मार्क्स का होगा टेंथ लेवल की, ठीक है। उसके बाद आती है कंप्यूटर। कंप्यूटर का मेन पार्ट है, देखो दस क्वेश्चन दस मार्क्स के आएंगे, लेकिन अब यहाँ पर दस दस मार्क्स के लिए पढ़ना बहुत पड़ेगा इसके लिए। तो मैं बता देता हूँ, अब ये ऐसा नहीं कि मैं अपने चैनल का वो कर रहा हूँ, इसमें अपनी वीडियो बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने मैंने पढ़ा है तो मुझे कॉन्फिडेंस है कि इस अगर मेरी वीडियो आपने देख ली तो आपको सारा कुछ इसमें कवर हो जाएगा, ठीक है। आपको बस सर्च करना है यूट्यूब में द Smartpreneur, इसमें प्लेलिस्ट में जाना है, प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको, पूरी कंप्यूटर की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे पूरी कंप्यूटर की क्लासेस मिल जाएंगी। और ज़्यादा नहीं पढ़ना, आपको बेसिक बेसिक पढ़ना है तो आप सीधे मैराथन की क्लास देख लेंगे, एक कंप्यूटर अवेयरनेस मैराथन, ठीक है। प्लेलिस्ट बनी पड़ी है इसमें, आराम से इसको आप रेफ़र कर सकते हैं। मैंने बनाई है तो अच्छे से बनाई होगी, ठीक। तो ये वीडियो सारी आप देख सकते हैं, यहाँ पे इतनी सारी वीडियो है, आप वन बाई वन देख सकते हैं। आपको ज़्यादा सर्च नहीं करना है, प्लेलिस्ट में जाना है बस। और कंप्यूटर अवेयरनेस की मैराथन एक क्लास एक वीडियो देखेंगे आपका सारा काम हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं फिर से उसमें जाते हैं स्ट्रेटजी में हम।
ठीक, अब इसमें बात करते हैं नेक्स्ट जो टॉपिक है मेन है, जिसके लिए सारी मारामारी चल रही है, वो ये है, ये वाला टॉपिक है गवर्नमेंट रूल्स। इसके ना ही तो कहीं पर सिलेबस मिल रहा है और ना ही कहीं पर इसके mock test मिल रहे हैं, ठीक, ना प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मिल रहे हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चन हुए थे पता नहीं है। मैंने एक PDF last time search share किया था क्वेश्चन का कि उसमें क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं, वो इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। डिस्क्रिप्शन में वो वो वीडियो का वीडियो कह रहा हूँ, वो पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। एक mock test paper जो मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ उसके थ्रू आप देख सकते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, या आने वाले हैं। और बुक मैं बता देता हूँ, वैसे एक भाई ने मुझे मैसेज किया था कमेंट में कि सोलह सौ रुपये की एक वैसे बुक है, स्वामी की लास्ट बुक वीडियो मैंने बताया था कि स्वामी की हैंडबुक आप लेंगे, सोलह सौ की पड़ती है वो, उसमें सारा सिलेबस मिल जाएगा, ये वाला, ठीक है, ये वाला सारा सिलेबस मिल जाएगा। नाइन्टी मार्क्स का है, ठीक है, नाइन्टी मार्क्स के नाइन्टी क्वेश्चन, एक एक मार्क्स का एक क्वेश्चन है और ये काफ़ी मतलब वेटेज रखता है इसमें। ये हमारे जो प्रोफाइल है उस प्रोफाइल से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे इसमें, गवर्नमेंट रूल्स हैं। तो इसके लिए बुक स्वामी बताई थी लास्ट बुक में, लास्ट वीडियो में मैंने, लेकिन वो बहुत महंगी पड़ रही है, लेकिन उसका सब्सटीट्यूट भी मैं ले आया हूँ। उसकी जगह पे आप क्या पढ़ सकते हैं, उसकी जगह पे आप एक और बुक में लाया हूँ, नावी पब्लिकेशन, नावी पब्लिकेशन की बुक है, इसकी प्राइस ज़्यादा नहीं है, चार सौ से पाँच सौ के बीच में आएगी। इतना तो एफर्ट कर ही सकते हैं यार, अगर पचास साठ हज़ार की जॉब चाहिए तो इतना तो एफर्ट कर ही सकते हैं, ठीक है। स्वामी की भी अच्छी बुक है और ये भी ठीक बुक है, दोनों का पब्लिकेशन अलग अलग है लेकिन मटेरियल एक जैसा है। बट इनमें mock test paper नहीं है, उसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, बट मैं प्रोवाइड करा दूंगा आपको। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा होगा, आप वो मुझे रिक्वेस्ट करेंगे, मेरे को मैसेज करेंगे तो वो मैं मैसेज आएगा तब मैं आपको अलाउ करूँगा। हर किसी को नहीं, जो सीरियस है उसी को ही अलाउ करूँगा मैं। लिंक खुलेगा लेकिन मेरे पास ओटीपी आएगा, आप मुझे मेल करेंगे या मैसेज करेंगे तो ही जाके मुझे नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, नंबर भी दे सकता हूँ और स्क्रीन पे भी अपना व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा जिसके थ्रू आप मैसेज करेंगे और मैसेज में आप मुझे हाई लिख के भेजेंगे, मुझे mock test की पीडीएफ चाहिए तो आप आपको मैं वो प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। हर किसी को नहीं है, जो सीरियसली पढ़ना चाहते हैं, सीरियसली मेरी वीडियो को लाइक कर रहे हैं और कमेंट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करें ना करें, सब्सक्राइब इसलिए क्योंकि अगर आपको आगे की वीडियो चाहिए तभी सब्सक्राइब करें, नहीं तो कोई बात नहीं, लेकिन लाइक और कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। व्हाट्सअप नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और उसमें भी दे दूंगा, स्क्रीन पे भी, जिससे आप मेरे से ये mock test की वीडियो ले सकते हैं, यानी कि मेमोरी बेस्ड question paper की पीडीएफ ले सकते हैं, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट, अच्छे से तैयारी करना सारे एग्जाम के लिए और इस एग्ज़ाम के लिए भी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।